हलो दोस्तों कैसे आप सब लोग आई होप कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और इंज्वाई कर रहे होंगे आप सभी लोगों ने नोटिस किया होगा पूरी वर्ड वाइड बिटकोईन और क्रिप्टो करंसी की मार्केट लगभग साइड बेज में चल रही है आईसे में चलते बहुत सारी ऐसी नियूज और अपडेट्स निकल करके आ रही है जो कि हम सभी आप सभी जितने भी बिटकोईन क्रिप्टो करंसी के यूजर्स हैं उनके लिए जानना बहुत ही ज़ादा जरूरी है आज की जो पहली और इंपोर्टन निकल करके आई वो यह है कि बिटकोईन रिकॉर्ड टू एक्स हाइर 30 डे ट्रेडिंग वोलियूम दैन एपल डेस्पाइट बियर मार्केट आप सभी लोगोंने नोटिस किया होगा पिछले एक महीने में बिटकोईन क्रिप्टो करंसी की मार्केट में बहुत ही ज़ादा मैनुपिलेशन देखा गया है और सबसे बड़ी वज़ा ये बताई जा रही है कि जो बड़े-बड़े विटकोईन क्रिप्टो करंसी को पूरी तरीके से मैनुपिलेट किया है और यही वज़ा है कि 2X जो है ट्रेडिंग वोल्यूम है बिटकोईन का वो बन चुका है एक नया रिकार्ड और कंपेर किया गया है एपल की मार्केट से तो आप लोग खुछ सोच समझ सकते हैं कि वेल्स लोग कितना जादा यहाँ पर ट्रेडिंग करते हैं इन्वेस्टमेंट करते हैं और नए नए रिकार्ड भी बनाये जाते हैं अब हम बात करते हैं दूसरी जो इंपोर्टन निज निकल करके आ रही वो यह है कि ट्रेडिंग वेत्रान सीज मोर एंग इन्वेस्टर्स चूजिंग क्रिप्टो ओवर गोल्ड आप लोगों ने देखा होगा पूरी वर्ड वाइड बहुत सारे यूथ हैं जो बिटकोईन क्रिप्टो करनसी में काम करते हैं इन्वेस्टमेंट करते हैं ट्रेडिंग करते हैं जो पूरी वर्ड वाइड यहाँ पे एक डाटा निकल करके हैं वो यह है कि जो नए लोग हैं जो यंग पीपुल हैं वो लोग बिटकोईन क्रिप्टो करनसी में ट्रेडिंग बहुत ही और सबसे बड़ी वज़ा यही है कि gold में आपको इतना ज़्यादा manipulation नहीं मिलेगा और cryptocurrency bitcoin market में manipulation मिलेगा और जहां भी आपको manipulation मिलता है fluctuation मिलता है वहाँ पर आपको trading करने का मौका भी मिलता है और वहीं से जितने भी traders होते हैं उस चीज का benefit उठाते हैं तो आप लोग खुछ सोची आने वाले टाइम में बहुत सारे ऐसे youth और होने वाले हैं जो bitcoin cryptocurrency में investment भी करेंगे ट्रेडिंग भी करेंगे और उनको बहुत ही जादा मजा भी आने वाला है अगली जो important news निकल करके आई है वो यह है कि Brazil country से जी हां Brazil's XP Inc. to open cryptocurrency platform to clients in August simple सा इसका मतलब यह हुआ कि आप लोगों ने notice किया होगा मैं लगबग हर वीडियो में cover करता रहता हूँ कि पूरी दुनिया की जितनी भी बड़ी बड़ी company है वो आज नहीं तो कल bitcoin cryptocurrency market में इंटर जरूर करेंगी चाहे वो directly करें या फिर indirectly तो Brazil country की एक बहुत बड़ी firm है जो XP Inc. के नाम से है और उसने announcement किया है कि आने वाले अगस्त के महीने में हम भी bitcoin cryptocurrency का exchange launch करने वाले हैं जो कि हम सभी आप सभी जितने भी bitcoin cryptocurrency के users हैं उनके लिए बहुत बड़ी खुसखबरी वाली बात है उसके बाद में हम बात करेंगे जो अगली important news निकल करके आ रही वो ये है कि आप सभी लोगों ने देखा होगा जब भी मैं news research करता हूँ तो कहीं न कहीं Siba Inu की news जरूर निकल करके आती है और चाहे वो positive हो या negative आप सभी लोगों के साथ में मैं share जरूर करता रहता हूँ तो again जो Siba Inu की news निकल करके आ रही वो ये है कि Siba Inu reveals SB visa card Siba burn rate spike 235% तो आप लोगों को सबसे पहले ये बता देते कि 235% की जो growth है वो देखने को मिल रही है जो भी Siba cryptocurrency में burning की जा रही है और Siba cryptocurrency के जो भी developer team है उन्होंने announcement किया है कि एक SB visa card launch किया जाएगा अब SB क्या है SB का full farm होता है Siba और B का full farm होता है burn Siba burn वाला एक visa card launch किया जाएगा जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है कहीं न कहीं इनकी जो developer team है वो proper थरीके से काम कर रही है जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है जितने भी Siba cryptocurrency के holders है उनके लिए यह एक बहुत बड़ी good news भी है उसके बाद में बात करेंगे एक important जो news निकल करके आई वो है Jimpex की तरफ से जी हाँ Jimpex ordered to resume trading withdrawals and following worrying freeze आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है कि पूरी worldwide यहाँ पे क्या हो रहा है Bitcoin cryptocurrency का future बहुत ही ज़्यादा strong है और हर एक government कहीं न कहीं Bitcoin और cryptocurrency को बहुत ही ज़्यादा support भी करती है तो जो Jimpex यहाँ पे trading platform है वो है Thailand country का और Thailand country का दूसरा सबसे बड़ा cryptocurrency का exchange है जिसका नाम है Jimpex और जो पहला cryptocurrency का exchange है टॉप क्लास का Thailand country का उसका नाम है BitCup तो problem कहाँ पे आ रही है जो Thailand country की securities exchange commission है उसने order किया है कि Jimpex जो platform है वो Bitcoin cryptocurrency के trading करे और उसके बाद में यहाँ पर deposit withdrawal जितनी भी सारी चीज़े है वो यहाँ पे कोई भी problem नहीं होने वाली है आने वाले time में हमें और भी चीज़े देखने को मिल सकती है जो securities exchange commission होते हैं वो Thailand के हो चाहे America country के हो उनकी नजर कहीं न कहीं सभी Bitcoin cryptocurrency exchange हो पर रहती है और जो भी यहाँ पे fraud और scam होते हैं consumer protection के लिए यह लोग यहाँ पे check out किया करते हैं जो कि हम सभी आप सभी जितने भी Bitcoin cryptocurrency के users हैं उनके लिए बहुत बड़ी खुस खबरी वाली बात है उसके बाद में बात करेंगे अगली जो important news निकल करके आ रही है वो यह है कि investment bank investment bank molis and corporation start advising blockchain companies आप लोग खुस सोचिए पूरी worldwide famous एक बहुत बड़ी company है जिसका नाम है molis and company और इसने यहाँ पर official announcement किया है कि हम भी यहाँ पर blockchain technology का use करने जा रहे हैं और technology के बिहाब पे हम काम भी करने वाले हैं तो आप लोग खुस सोचिए कहीं न कहीं यह बहुत ही जबर्दस तरीके से काम हो रही है और मैं already bitcoin cryptocurrency की market में बहुत सारी ऐसी news और update share करता रहता हूँ कि पूरी worldwide जितनी भी बड़ी company है वो आज नहीं तो कल bitcoin cryptocurrency market में bitcoin cryptocurrency exchange में nfts में web 3.0 में metaverse में blockchain technology में involved होने वाली हैं तो आने वाले टाइब में ऐसी बहुत सारी company हमें देखने को मिल सकती हैं जो यहाँ पर news और announcement करती नजार आएंगी अब हम बात करेंगे जो अगली important news निकल करके आ रही है वो है सभी ripple cryptocurrency users के लिए पिछले 8-10 दिनों में आप लोगों ने notice किया होगा बहुत सारी ripple cryptocurrency की news निकल करके आ रही है जो कि मैं आप सभी लोगों के साथ में भी share करता हूँ तो आज जो news निकल करके आई वो यह है कि ripple links major partnership with Singapore based payment institution Singapore country की एक बहुत बड़ी company है और वो सिर्फ और सिर्फ पेमेंट gateway प्रोवाइड करती है पेमेंट से related काम करती है और आप लोग खुस वचे कि ripple की partnership हुई है मैंने ripple के उपर एक proper way में वीडियो भी बनाया है और proper तरीके से आप सभी लोगों को बताया है कि ripple cryptocurrency जो है वो payment gateway के लिए जादा partnership करती है तो ये बहुत बड़ी news है अपने आप में सभी ripple cryptocurrency users के लिए आने वाले time में आपको ripple cryptocurrency में बहुत कुछ देखने को भी मिल सकता है उसके बाद में जो अगली important news निकल करके आ रही है आप लोगों ने notice किया होगा पूरी worldwide जितनी भी government से वो कहीं न कहीं bitcoin और cryptocurrency को बहुत ज़्यादा support करती है investment भी करती है और कहीं न कहीं framework भी तयार कर रही है तो ऐसे में जलते हैं आज की जो आखरी news है वो ये है कि Hong Kong positioned as the most crypto ready country in 2020 2022 में जो Hong Kong country है उसने अपनी position को यहाँ पे maintain करके रखा है कहने का मतलब कि Hong Kong जो है वहाँ की government जो है वो bitcoin cryptocurrency को बहुत ज़्यादा support करती है bitcoin cryptocurrency की जितनी भी mining firm से उनके उपर proper काम करती है exchanges के उपर और ATMs के उपर तो कहीं न कहीं Hong Kong की जो government है वो बहुत ही ज़्यादा bitcoin cryptocurrency की market को support करती है तो आज के वीडियो में यही important news थी आज की सबसे अच्छी news आपको कौन सी लगी हमें comment section में comment करके जरूर बताईएगा वीडियो में अगर 1% भी knowledge मिली है तो वीडियो को like, share, subscribe कर लीजिएगा मिलते हैं किसी अगले वीडियो में तब तक के लिए take care, west aap luck, have a nice day